हेलो दोस्तों, स्टॉप मार्केट स्टीवी के डेली स्टॉप न्यूज में आप सभी का स्वागत है। तो आप से इस वीडियो को पूरा देखने की अपेक्षा रखते हुए जल्दी से इस वीडियो को शुरू कर लेते हैं। ये स्टॉप प्रेजिंटली ट्रेड कर रहा है 307 रुपए पर और इसका RSI पॉजिटिव सिगनल दिखा रहा है। आज ये स्टॉप और अगर ये स्टॉप आने वाले दिनों में और उपर जाता है तो इसका आप साइड लेवल्स होंगे। इसका पहला रिजिन्स 311 रुपए इसका दुसरा रिजिस्टिंस 317 रुपए और 15 पैसे और इसका तीसरा रिजिस्टिंस 323 रुपए और 75 पैसे और अगर ये स्टॉप इस लेवल से नीचे की तरफ जाता है तो इसका पहला सपोर्ट होगा 300 रुपए इसका दुसरा सपोर्ट होगा 291 रुपए और 15 पैसे और इसका तीसरा सपोर्ट होगा 284 रुपए और 10 पैसे तो दोस्तो आज गुरुवार 12 अक्टूबर 2023 का हमारा करेंट टॉप लूजर टाटा कॉंसल 10C Services Limited हैं ये स्टॉक Presently Trade कर रहा है 3548 रुपए और 5 पैसे पर और इसका RSI Negative Signal दिखा रहा है और MACD Negative Signal दिखा रहा है आज ये स्टॉक और एक दशमलव साथ एक परसेंट नीचे चल रहा है और अगर ये स्टॉक आने वाले दिनों में और नीचे जाता है तो इसका Downside Levels होंगे इसका पहला support 3518 रुपए और 40 पैसे इसका दुसरा support 3462 रुपए और 25 पैसे और इसका तीसरा support 3415 रुपए और 15 पैसे और अगर ये स्टॉक इस लेवल से उपर की तरफ जाता है तो इसका पहला resistance होगा 3610 रुपए और 55 पैसे इसका दुसरा रिजिस्टन्स होगा 3680 रुपए और 60 पैसे और इसका तीसरा रिजिस्टन्स होगा 3742 रुपए और 85 पैसे दोस्तों यह वीडियो केबल और केबल एजुकेशनल परपस के लिए है इनने कोई बाई, सेल या होल्ड की सलहा नहीं है आपको ग्यापार करने से पहले अपने वित्तिय सलाहकार से परामर्श करने की सलाह दी जाती है वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, हम मिलेंगे हमारे अगले वीडियो में तब तक के लिए अलबिदा